दोस्तों वीडियो होने वाली है काफ़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग, क्योंकि नई सीरीज़ में स्टार्ट करने वाला हूँ। हाउस कंस्ट्रक्शन की ये सीरीज़ रहेगी किसी भी civil Engineer के लिए, जो फ्रेशर civil Engineer है या एक्सपीरियंसड है या जो घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहा है, उनके लिए ये वीडियोस, ये जो प्लेलिस्ट अलग से बनेगी हाउस कंस्ट्रक्शन पे, तो ये कंप्लीट वीडियोस देखना। स्टार्ट से हम कर रहे हैं आज। layout का प्रोसेस हो रहा है, layout से लेके फिनिशिंग तक आपको इसी चैनल पे ये सब वीडियोस मिलेंगी। यहाँ पे आप सीखोगे कि क्या क्या चीज़ें होती है, क्या गलतियाँ की जाती हैं, क्या आपको सुधारना है और कैसे ये प्रोसेस किया जाता है। काफ़ी चीज़ें इन वीडियोस में आप सीखने वाले हो। बस आपको क्या करना है, कंप्लीट सीरीज़ को फॉलो करना है, डेली वीडियोस आएंगी और फिर उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन दबा के रखिए, क्योंकि जो भी वीडियो मैं लाऊंगा सबसे पहले आप तक वो पहुंचेगी। तो आज मैं बात करने वाला हूं Chuna जो मारा जाता है, layout जो किया जाता है, उसका प्रोसेस कैसे रहता है, क्या क्या चीज़ें उसमें चेक करनी होती हैं। तो कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको बताता हूं। पहले आपको मैं थोड़ा प्रैक्टिकली साइड पे दिखा देता हूं कि क्या किया जा रहा है। ये सामने जो प्रोसेस किया जा रहा है, ये काट कोना किया जा रहा है, मतलब राइट एंगल में घर को किया जा रहा है, क्योंकि कोई भी जगह आपको जो मिलेगी वो प्रॉपर स्क्वायर शेप या रेक्टेंगल या ऐसे शेप में नहीं मिलेगी, तो थोड़ा बहुत कॉर्नर्स होंगे तो, लेकिन जो हमारा प्लिंथ एरिया आएगा, जो बिल्टअप एरिया हमारा आने वाला है, उसको हमें परफेक्ट बनाना पड़ेगा, उसको राइट एंगल में रखना पड़ेगा। नहीं तो जब वॉल्स बनाई जाएंगी या कुछ अंदर का फर्नीचर किया जाएगा तो कॉर्नर्स में कुछ भी अच्छे से फिट नहीं होता है। तो भले कॉर्नर्स जो हो वो आपकी बाहर में रहें, बाउंड्री वॉल में आ जाए, बाथरूम में आ जाए, मतलब ऐसे एरिया में, स्टोर्स में आ जाए, लेकिन जो आपके रूम है वो प्रॉपर पूरे राइट एंगल में होने चाहिए। तो मेन फोकस उसी पे किया जाता है जब layout किया जाता है। तो अभी हम इस चीज़ को थियोरेटिकली समझते हैं, साथ साथ में आप वीडियो भी देखते जाओ।
देखो इसमें कोई टेक्नोलॉजी नहीं, कुछ नहीं होता है। देखो ये हमारा कोई प्लॉट है, ले लेते हैं हम लमसम ले लेते हैं 40 बाई 40 का, ठीक है, 40 बाई 40 का। और जिस प्लॉट की कंस्ट्रक्शन हो रही है उसकी ड्राइंग मैं जल्द आपके लिए लाऊंगा, वहां आपको विजिट भी करवाऊंगा, क्योंकि कोई layout करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, drawing reading. अगर drawing reading आ गया तो आप layout कर सकते हो। देखो सबसे पहले चीज ये है, ये जो हमारा प्लॉट है थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, ठीक है। तो इसमें हमें सबसे पहले जो हमने वॉल्स लेनी है, देखो हमारी बाहर बाहर आने वाली है बाउंड्री वॉल, ठीक है, ये जो एरिया है, क्योंकि हमारा प्लॉट है इतना, तो बाउंड्री वॉल आएगी तो हम छोड़ देते हैं, हमने कर दिया 2-2 फुट दोनों तरफ से छोड़ दिया, यहाँ से भी यहाँ से भी, हर जगह से 2-2 फुट छोड़ दिया, गैलरी के लिए छोड़ दिया, हमारी गैलरी आएगी। तो हमें जो layout करना होता है, पहले आप पकड़ लीजिए, ये हमारा 2-2 फुट छोड़ के ये एरिया आ गया, ठीक है। हम थोड़ा सीधा करते जाएंगे इस चीज को, ठीक है, कई जगह से ज़्यादा बचेगा, कई जगह से कम बचेगा। तो प्लॉट हमारा स्क्वायर में रहेगा, तो एक तो उसको बनाने में खर्चा भी कम आता है, क्योंकि दीवारें सीधी रहेंगी, जल्दी काम खत्म होता है। क्लियर। ये हमने एक रेफरेंस पॉइंट पकड़ लिया कि हमारा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अभी ये हमने कर लिया, हमें काट कोना करना है, मेन राइट एंगल करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, चारों कोने को किसी कोने से स्टार्ट कर लीजिए, इसको और इसको कर लिए तो हो जाएगा। तो हमने ये रख लिया, यहाँ से 2 मीटर हमने एक मार्किंग कर दी 2 मीटर की। कैसे करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। फिर यहाँ से आप सामने वीडियो भी देख रहे हो, प्रोसेस ऊपर चल रहा है, यहाँ से 2 मीटर की मार्किंग कर ली, ठीक है। फिर हमें करना है ये राइट एंगल चेक करना है, ये वाला, सॉरी ये यहाँ आएगा, ये राइट एंगल, ठीक है। तो इसको हमें चेक करना है कि जो हमारी डायरेक्शन है वॉल की वो राइट एंगल में है कि नहीं, ये हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चेक करना होता है। और सिंपल फार्मूला जो हम 8th से पढ़ते आ रहे हैं, 2 मीटर बाई 2 मीटर है, पाइथागोरस, ठीक है, ये आ गया। तो कुछ अप्रॉक्स 2.8 कुछ आएगा। तो अगर आपको ये यहां से 2.8 कुछ मिल रहा है तो मतलब ये दीवारें आपकी दोनों सीधी हैं। अगर बाई चांस कम मिल रहा है तो आपको थोड़ा इसको देखना है कि लाइन थोड़ी ये दीवार को बाहर निकाल लेना है या इस दीवार को थोड़ा बाहर निकाल लेना है, तो आपका एंगल सीधा होता जाएगा। तो आपको एक टाइम पे जब 2.82 मिलेगा यहाँ पे तो आपकी ये दीवारें दोनों सीधी हो जाएंगी। जब रूम यहाँ बनेगा तो वो प्रॉपर तरीके से बनेगा। फिर आप भले चारों कोने पे भी चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये लाइन सीधी हो गई। फिर हम इसको इसका राइट एंगल ले लेते हैं, ये भी 2 मीटर ले लीजिए, ये भी 2 मीटर ले लीजिए और इसका चेक कर लीजिए, फिर इधर से कर लीजिए। तो चारों कोने हमारे layout में फिक्स हो गए। जब ये फिक्स हो जाते हैं, जब हम मैं इधर बनाता हूँ दोबारा से, ये हमारे फिक्स हो गए, ठीक है, ये हमारे फिक्स हो गए जी। अभी ड्राइंग हमें कहती है कि यहां से शुरू करिए, ठीक है, यहां से शुरू करते हैं। तो वो कहता है कि यहां हमारा रूम आएगा 12 बाई 12, 12 बाई 12 का, तो हम मतलब फिट में, ठीक है, तो हम यहां चले गए 12 फीट, तो यहां हमने मार्किंग कर दी, ठीक है, इस पॉइंट से टेप पकड़ी, यहां मार्किंग कर दी। फिर यहां से बोलता है कि 4 फुट पे बाथरूम आएगा, तो 4 फुट पे मार्किंग कर दी। फिर वैसे यहां बोलते हैं कि यहां 10 फुट पे किचन आएगी, तो 10 फुट मार्किंग कर ली, ठीक है, बाहर बाहर की मार्किंग कर ली। फिर यहां से बोलते हैं कि 12 फुट पे रूम आएगा, तो वहां कर ली। फिर ऐसे यहाँ 3 फीट का हमें रूम गेट छोड़ना है, तो वो छोड़ दिया, ये जगह जो बची। तो ऐसे ऐसे करते करते, ठीक है, हमने चारों तरफ मार्किंग कर लेनी है, क्लियर। फिर उसके बाद क्या करना है, आपको इसको मिला देना है सिंपल, मतलब चूने से, ठीक है, और इस तरीके से हमारा layout हो जाता है। मतलब फुल प्रोसेस क्या होता है, कोई भी आप पहले तो आपको उस चीज का राइट एंगल कर लेना है। राइट एंगल नहीं भी करना है, कई जगह क्या होता है कि पूरा पूरा आपको उठाना पड़ता है, बाउंड्री वॉल नहीं होती है, तो उस दौरान जो आपके कॉर्नर्स वगैरह होंगे, बाथरूम वगैरह किसी में निकाल लीजिए। लेकिन इसमें क्या होता है हमारा, इसमें आपको एक रेफरेंस पॉइंट लेना है, उसे हम भुर्जी भी बोलते हैं, ठीक है। भुर्जी आपने, मैं पहले वीडियोस ला चुका हूं, भुर्जी बनाई जाती है ग्रिड के हिसाब से, और जो ड्राइंग्स आती हैं मोस्टली ये लोकल ड्राइंग रहती हैं, इसमें ग्रिड नहीं रहते। जैसे ये ए ग्रिड होगा, ए ग्रिड में ये बी ग्रिड होगा, बी ग्रिड में ये, सी ग्रिड ऐसे, डी ग्रिड ऐसे।
मेन दिक्कत क्या है, मेन कुछ नहीं है, जो आप किसी से घर की कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, जो आपका इंजीनियर होगा, आर्किटेक्ट होगा, वही ये काम करेगा। और आपको एज ए civil Engineer वहां देखना क्या है, जब आपका किया जा रहा है तो कोई जगह छूट रही नहीं है, तो बस जो क्लाइंट रहेगा उसको इतना देखना है, बाकी जो civil Engineer रहेगा अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो उसको यही करना है कि एक रेफरेंस पॉइंट से चलना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज layout के लिए क्या होती है, वो होती है drawing reading. ठीक है, अगर drawing reading आपको आ गई तो आप कोई भी layout कर सकते हो। अगर आप कहोगे कि सर अभी drawing reading पे वीडियो लाओ, वो आएगी, ये सीरीज में पूरा कुछ मिलने वाला है। ये आज इंट्रोडक्शन वीडियो थी तो जिसमें मैं सब कुछ बता रहा हूँ। तो drawing reading पे प्लेलिस्ट बनी भी हुई है, drawing reading हम कर रहे हैं, इजीली सीख जाओगे। इसकी ड्राइंग मैं लेके आऊंगा, उसको पढ़ के आपको दिखाऊंगा। जैसे ही कंस्ट्रक्शन आगे बढ़ती जाएगी आपको आइडिया हो जाएगा कि यहाँ दो रूम है हमारे, यहाँ किचन है, यहाँ हमारी सीढ़ी बनेगी, तो आप इजिली समझते जाओगे और करने लग पड़ोगे। ठीक है, अभी मैं थोड़ा आपको साइट पे ले जाता हूँ, साइट पे दिखाता हूँ layout का प्रोसेस किया कैसे जाता है।
देख राहुल यार, जल्दी करने वाले बात।
तो इसमें ये क्या है, जब एक बार मार्किंग हो जाती है सिंगल ब्रिक की, फिर उसके बाद प्लिंथ की मार्किंग की जाती है। मतलब दो सेंटर से, सेंटर लाइन मेथड से दोनों तरफ आप एक एक फीट लेके छोड़ दीजिए, मतलब 2 फीट का आपका प्लिंथ का एक्सकेवेशन होगा, जैसे सामने आप देख रहे हो। और प्लिंथ बीम की एक्सकेवेशन का रेट, उसकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो हमारी रहेगी। उसमें पूरा हम बताएंगे कि आपको कहाँ कॉन्ट्रैक्टर धोखाधड़ी कर सकता है जब मेजरमेंट की जाती है, तो आपको किस तरीके से करनी है, क्या रेट चल रहा है, कॉन्ट्रैक्टर रेट क्या है, मीटर में, फीट में, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी मैं अलविदा लेता हूँ, लेकिन नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ ये रहने वाली है। तो बाकी आप प्रोसेस देख लीजिए थोड़ा, तो उसके बाद आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फिर आप कल की वीडियो का वेट करना।